आज हम सीखेंगे pen tool को चलाना। pen tool के थ्रू हमने क्या-क्या काम करने हैं और pen tool कितना इम्पोर्टेंट है, आ, इसका आइडिया आपको हो जाएगा। अगर मैं यूँ कहूँ कि pen tool graphic designing का लाइक फोर्टी परसेंट है या फिफ्टी परसेंट है तो ये झूठ नहीं होगा। आपके जितने भी ऑब्जेक्ट या इलस्ट्रेशंस कुछ भी जो आप खुद क्रिएट करना चाहते हो वो pen tool की मदद से हम बनाते हैं। तो pen tool हमारे पास ये थर्ड नंबर पे है। अगर आप इस तरह से यूज़ कर रहे हैं तो तब आपको ये फिफ्थ नंबर पे यहाँ पे मिलेगा pen tool. ठीक है, pen tool के अंदर इसकी काफ़ी टाइप है, यानी ये फोर टाइप है। Pen tool, add anchor point tool, delete anchor point tool और एंकर पॉइंट टूल। ठीक है जी, pen tool. अब हम pen tool को चूज़ करते हैं और इसकी शॉर्ट की जो है वो पी है, पी शॉर्ट की है pen tool की। pen tool क्या काम करता है? pen tool की मदद से हम कोई भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। pen tool की मदद से आ, हम किसी भी चीज़ की शेप चेंज भी कर सकते हैं, किसी चीज़ को ट्रेस भी कर सकते हैं। ठीक है, और pen tool से रिलेटेड हमारे पास ये असाइनमेंट्स हैं यहाँ पे गूगल ड्राइव के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी असाइनमेंट्स पड़ी हैं, तो इट्स अप टू you कि आप कितनी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, कितना अच्छा काम करना चाहते हैं। तो जितनी आप लोग ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितनी असाइनमेंट्स आप ज़्यादा बनाओगे, उतना जल्दी आप लोग सीखोगे, उतना ज़्यादा आपका हाथ जो है वो सेट होगा graphic designing के इन टूल्स के ऊपर जो AdobeIllustrator हैं और फोटोशॉप भी हम करेंगे। अच्छा जी, तो वो अभी ये आपको असाइनमेंट्स दिखाता हूँ। जैसे आप अगर गूगल पे जाके ख़ुद भी लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। pen tool असाइनमेंट लिख दें और आगे लिख दें AdobeIllustrator, तो ये हमारे पास इमेजेस के अंदर जाकर ये सारी असाइनमेंट्स आ जाएंगी। इसमें से आप कुछ भी बनाना चाहें, ये सारे ऑब्जेक्ट्स जो आपको नज़र आ रहे हैं ये आप pen tool की मदद से बना सकते हैं। ठीक है, जैसे ये देखें, अगर हम इस वाली असाइनमेंट को पकड़ें, ये मैंने इधर से इमेज को किया कॉपी, कॉपी करके मैं इसको ले जाता हूँ इस सॉफ्टवेयर के अंदर, कंट्रोल we किया, पेस्ट हो गया। अब ये ऑब्जेक्ट मैं चाहता हूँ इधर मूव ना करे, इधर उधर हिले ना, ठीक है, तो उसके लिए मुझे इसको लॉक करना पड़ेगा। लॉक करने के लिए मैं कंट्रोल टू प्रेस करूँगा तो ये लॉक हो जाएगा। फिर हम इसको मैं थोड़ा जूम करना चाहता हूँ, तो जूम करने की शॉर्ट की कंट्रोल प्लस है, कंट्रोल का बटन कीबोर्ड से प्रेस करके रखूँगा और प्लस का बटन दबाऊँगा तो ये जूम हो रहा है। जूम आउट करना है, कंट्रोल माइनस करूँगा तो ये <clears throat> जूम आउट हो रहा है। अगर मैं ये चाहता हूँ कि फिट कर लूँ इसको बिल्कुल स्क्रीन के अंदर तो control zero, control zero press करूँगा तो ये फिट हो जाएगा। अब इसी तरह से आप देखें कि इसकी जो pen tool की एक्सरसाइज वन है, एक्सरसाइज वन को अभी हम करेंगे, लेकिन इसका पहले मैं थोड़ा सा कलर कर लूँगा डिम सा, थोड़ा इसकी ओपेसिटी को लो करूँगा ताकि आपको जब मैं इसकी प्रैक्टिस करवाऊँ तो आपको इसकी बहुत अच्छी समझ आए। तो ये मैंने लॉक कर लिया था अभी थोड़ी देर पहले कंट्रोल टू का बटन दबाकर, तो अब मैं इसको अनलॉक करने जा रहा हूँ। अनलॉक करने के लिए कंट्रोल के साथ ऑल्ट का बटन प्रेस करूँगा, जिससे आप लोग डुप्लीकेट करते थे। स्पेस के बटन के साथ ऑल्ट का बटन होता है, कंट्रोल ऑल्ट और टू, ये दो बटन इकट्ठे हम प्रेस करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा। अच्छा, जब ये अनलॉक हो जाए तो आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये ऊपर आपको एक टूल नज़र आ रहा है, ट्रांसपेरेंसी पैनल। तो इसकी थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी कम कर देंगे। यहाँ से इसकी ओपेसिटी को हम लो करेंगे। ओपेसिटी का लेवल हम यू रखते हैं थोड़ा सा, ये लें। अच्छा, अब हम इसको दोबारा से कंट्रोल टू कर देंगे, लॉक कर देंगे। अब हमने ये वाली चीज़ बनानी है ट्रेस करके, ठीक है। तो <clears throat> अगर आप चाहते हैं कि आप इसको मूव अराउंड करें तो आप कीबोर्ड से स्पेस का बटन प्रेस कर लें और कर्सर के साथ उठाकर यूँ आप इसको मूव कर सकते हैं अपने ऑब्जेक्ट को। तो इट्स इजी। अच्छा, अब आप देखें कि मैंने पी का बटन प्रेस किया pen tool का। pen tool को चलाने का पहला रूल वो ये है कि आपके पास यहाँ पर कलर पैनल ऊपर आ रहे हैं। इन कलर पैनल के अंदर जाकर आपने फिल कलर जो है इसको कर देना है ऑफ, नो कलर, यानी जो पहला ऑप्शन है नन का, आप इस नन वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे, यानी ये जो फर्स्ट पे आ रहा है बिल्कुल और वाइट है और ऊपर ब्लैक लाइन लगी है, इसको आप क्लिक कर देंगे। आ, और इसी तरह से इसका ये आउटलाइन वाला जिसको स्ट्रोक भी कहते हैं, तो स्ट्रोक आप इसका ब्लैक कर देंगे। अच्छा, अब आपके पास ये देखें, ये पहला स्टेप, ये दूसरा, ये तीसरा, ये क्लिक करते जाना आपने, तो ये आपने इसकी एक्सरसाइज नंबर वन जो है वो कंप्लीट कर ली। अब ये जान नहीं छोड़ रही यहाँ से ये लाइन, ये कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपने कीबोर्ड से ई एस सी स्केप का बटन प्रेस करना है, जो एफ वन के बटन के बिल्कुल साथ होता है, कॉर्नर के अंदर टॉप लेफ्ट अपर साइड के ऊपर ये मौजूद है। यहाँ पे आप इसको कर देंगे सिलेक्ट। अब ये देखें, एक्सरसाइज टू नीचे वाला, इसको क्लिक करेंगे, वन टू थ्री फोर और ये स्टेप फाइव, ये सिक्स, ये चीज़ बन गई। अब आप एस्केप का बटन प्रेस करेंगे, ठीक है। अब नीचे वाला ऑब्जेक्ट है, ये अब थोड़ा सा आपके लिए टेक्निकल होगा, इसको समझना है। यहाँ पे फर्स्ट, अब सेकंड यहाँ पे नहीं करेंगे क्योंकि ये कर्व देने लगी हैं, तो कर्व जब आपने देना है तो उसके लिए देखें इधर सेकंड स्टेप ये है, इसको प्रेस करके रखना है और छोड़ना नहीं है क्लिक को, और नीचे की तरफ मूव करना है आपने यूं। अच्छा, ये बिल्कुल अगर एक्यूरेट नहीं आपसे बन रहा तो आप एक और स्टेप इसमें इंक्रीज कर देंगे। अब मैं अगर बैक चला जाता हूँ, यहाँ पे, यहाँ से शुरू किया मैंने, ये देखें, ये सेंटर पॉइंट पे एक रख देता हूँ और क्लिक छोड़ूंगा नहीं इस लाइन के बिल्कुल ऊपर। और ये मैंने, ये देखें इसके कुछ पॉइंट होते हैं, ये जहाँ से सेंटर पॉइंट आ रहा है इस पे क्लिक करूंगा तो इधर राइट साइड वाला हैंडल ख़त्म हो जाएगा। ये अब इस साइड पे मैं आ गया, ये देखें ये लेंथ। अब मैं दोबारा से इधर चला जाऊंगा, इसको ब्रेक करूंगा यहाँ से, फिर इसके बिल्कुल सेंटर में आके माउस को राइट साइड पे ले गया, फिर सेंटर से ब्रेक किया मैंने, फिर इस साइड पे मैं आया और माउस को छोड़ना नहीं है मैंने। ये चीज़, अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में आए अपना माइक ऑन करें और आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। अभी राइट now ये आपके सामने मैं बना रहा हूँ, सेंटर से इसको ब्रेक करेंगे और आगे निकलते जाएंगे यूं। ये चीज़, इसको आप सेंटर से ब्रेक किया और अब एस्केप का बटन प्रेस कर देंगे। इस ये एक्सरसाइज थ्री भी कंप्लीट। अब ये एक्सरसाइज फोर हम करने लगे हैं। इसके लिए दोबारा पी का बटन प्रेस करेंगे, pen tool को सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से स्टार्ट लिया और ये क्लिक छोड़ेंगे नहीं, दोबारा से, ठीक है, क्लिक किया, ये सेंटर पॉइंट, इधर क्लिक किया, यहाँ पे आए, ये हो गया जी, ये इसका सेंटर पॉइंट, ये आगे जी, इधर क्लिक किया, चलें जी, ये सेंटर पॉइंट एस्केप कर देंगे। एक्सरसाइज नंबर फाइव, ये क्लिक किया, सेंटर पॉइंट राइट साइड पे आगे, इसको यहाँ से ब्रेक कर दिया मैंने, क्लिक किया और ये अगर आप माउस से करेंगे ना, माउस, तो आपका परफेक्ट होगा। अगर आप माउस पैड यूज़ कर रहे हैं तो मसाइल आ सकते हैं सामने। स्केप कर देंगे। ये लें, इधर क्लिक किया, ये पॉइंट, ये यहाँ पे ये हो गया, ये ब्रेक कर दिया और ये लें जी, ये मैंने असाइनमेंट कंप्लीट कर ली, ठीक है। अब ये असाइनमेंट आपको मैं ग्रुप में भी भेज दूंगा, ठीक है। अब इसके पीछे जो हमने ऑब्जेक्ट रखा था जिसके ऊपर ट्रेसिंग की है, आ, उसको अनलॉक करने लगे हैं। अनलॉक कर, करने के लिए हम कंट्रोल ऑल्ट और टू का बटन प्रेस करेंगे, कंट्रोल ऑल्ट टू, और ये ऑब्जेक्ट हम उठाकर साइड पे कर देंगे और डिलीट का बटन प्रेस कर देंगे, ये डिलीट। अब आप अगर इसका स्ट्रोक इंक्रीज करना चाहते हैं तो ये स्ट्रोक का आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है, स्ट्रोक पैनल, तो यहाँ से आप इसका स्ट्रोक कर देंगे इंक्रीज। फोर पे ले जाएं आप इसको, थ्री पे ले जाएं, इट्स अप टू यू। तो ये हमने कर लिया, ठीक हो गया। अच्छा, अब हम एक और असाइनमेंट लेते हैं, उसके अंदर कोई सा भी एक object like flower flower type बनाते हैं, और वो मैं खुद बनाऊंगा। यहाँ पे पी का बटन प्रेस किया और ये आपने मेक श्योर करना है कि फिल कलर ऑफ हो, आउटलाइन का कलर ब्लैक या कोई सा भी। अच्छा, ये एरिया एक क्लिक किया मैंने, अब ये क्लिक करके मैंने बिल्कुल नीचे नहीं करना। अब जो स्टूडेंट्स मिस्टेक करते हैं वो क्या करते हैं, क्लिक करके छोड़ते ही नहीं है यूं, तो ये यूं घूम जाता है और नीचे आई जाता है और ख़राब हो जाता है, फिर ये ऐसे हो जाता है। तो ये काम नहीं आपने करना, आपने एक क्लिक करना है, माउस को बिल्कुल छोड़ देना और नीचे की तरफ लेके आके अगर बिल्कुल स्ट्रेट आना चाह रहे हैं जैसे ये है तो साथ शिफ्ट प्रेस कर लें तो लाइन बिल्कुल स्ट्रेट आएगी यूं क्लॉकवाइज। ऐसे एक क्लिक करके बिल्कुल नीचे की तरफ आए, एक दूसरा क्लिक करें, दूसरा क्लिक जैसे ही करेंगे अब माउस को नहीं छोड़ेंगे, अब आप इसको घुमाएं राइट लेफ्ट जैसे मर्जी, तो ये चीज़ आपके सामने बनेगी यूं। ये काम करने के बाद अब ये शेप इधर से ख़राब हो रही है तो इसको इधर ही ब्रेक कर देंगे इस सेंटर वाले एंकर पॉइंट से। अगर मैं इसको नाम दूं कि ये ए है ये बी है तो ये सी है, यानी बी से यूं ब्रेक कर दिया। फिर इसका स्टार्टिंग पॉइंट जहाँ पे था उधर जाके क्लिक करेंगे और छोड़ेंगे नहीं, और यूं ये चीज़ ये चीज़ बन गई। अच्छा, अब इस पे अगर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद ये एरो जो था हमारा डायरेक्ट सिलेक्शन टूल ए वाला, इस पे क्लिक करेंगे तो ये जो एंकर पॉइंट आ रहे हैं ये डॉट डॉट, इसको ज़रा मैं थोड़ा जूम करता हूँ। ये जो एंकर पॉइंट आपको नज़र आ रहे हैं ये वाले, अगर मैं डायरेक्ट सिलेक्शन टूल को क्लिक करके इधर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे हैंडल आते हैं। इन हैंडल्स के साथ आप शेप को चेंज कर सकते हैं बाद में जैसे मर्जी, यूं ये देखें, ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, इसका डुप्लीकेट करूँगा। ये मैंने डुप्लीकेट लिया, शिफ्ट का बटन दबा दिया, साथ बिल्कुल स्ट्रेट नीचे आ गया। इन दोनों को मैं सिलेक्ट करके कंट्रोल जी कर दूंगा, ग्रुप कर दूंगा। ग्रुप करने के बाद मैं इन, इनका लूंगा डुप्लीकेट, एक दो तीन चार डुप्लीकेट ले लिए। फिर इसको पकड़ा, शिफ्ट का बटन प्रेस किया, कॉर्नर से रोटेट करके यूं रख दिया। इसको पकड़ा और इधर से इसको मैंने यूं रख दिया। इस वाले को पकड़ा और ये रोटेट मैंने यूं कर दिया। अब मैं इन सबको सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद ये सेंटर लाइन, ठीक है, फर्स्ट सेंटर लाइन पे क्लिक किया तो ये मेरे पास एक फ्लावर टाइप आ गया। और ये आप भी इसकी प्रैक्टिस करिएगा। अच्छा, दो चीज़ें हो गई। अब फिर दोबारा गूगल पे चले जाते हैं, ड्राइव में अपनी ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पर ऑप्शन है हमारे पास असाइनमेंट्स की। असाइनमेंट्स में जाएं, ये एक फोल्डर पड़ा है pen tool, pen tool वाली असाइनमेंट पे जाएंगे। ठीक है, इसको डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद आप इसमें देखेंगे हमारे पास और भी असाइनमेंट्स आ रही हैं। ये ट्विटर का लोगो है, आ, ये कार्टून है, ये बनाएं, ये बनाएं। तो इट्स वेरी इजी। इनमें से कोई एक मैं उठा लेता हूँ और वो बनाते हैं अभी। आप मुझे बताएं कौन सा बनाऊँ आपके सामने इन सब में से। माइक ऑन करें और बताएं मुझे।
बैटमैन।
जी,
बैटमैन लोगो।
बैटमैन लोगो बनाऊं। और ये किन्होंने मुझे कहा है? साकिबा यासिर। ओके ठीक है जी, बैटमैन का लोगो बना लेते हैं। अ, इसको खोला है मैंने और ये मैंने डाउनलोड कर लिया। जी अ, पूछें जी, क्वेश्चन पूछें मिस शाजिया।
मैंने ये पूछना था कि अ, किसी को रोटेट करते हैं तो उसके पिक्सल हो जाते हैं, जैसे एक प्रॉपर आपकी लाइन शो होती है वो थोड़ी सी फ्लो में नहीं रहती, इसकी क्या रीजन होती है?
पिक्सल लो हो जाते हैं।
पिक्सल ऐसे ना अ, उनमें जिग जैग थोड़ा थोड़ा आना शुरू हो जाता है, यानी वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में नहीं आते रोटेट करते टाइम।
इस चीज़ को अगर रोटेट करें तो ये होता है।
कोई भी अगर हमने ड्रॉ किया है आर्ट बोर्ड के ऊपर कोई शेप बनाई है तो उसको हमने रोटेट कर रहे होंगे तो वो बिल्कुल ऐसे ना उसके थोड़े थोड़े पिक्सल यूं ना एक दूसरे के ऊपर आना शुरू हो जाते हैं।
देखिए मेरी बात सुने, अगर आप ये लाइन टूल है, जैसे लाइन सेगमेंट टूल, इसको हम क्लिक करते हैं और ये मैंने एक लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। अब आपका यही क्वेश्चन है, ये देखें कि बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है।
जी। आ, नहीं, अब अब इस अगर लाइन को अगर मैंने यहाँ पे कोई शेप बनाई है, इसको मैं जब रोटेट करूंगी तो ये इसमें ना थोड़े से ऐसे अ, जैसे अभी ये आ रही है थोड़ी सी लाइनें, अगर वो बिल्कुल सीधी होंगी। हाँ अभी जैसे ये हाँ, जी जी।
ये देखें, ये लाइन है, ठीक है। अगर मैं शिफ्ट का बटन दबाऊंगा तो ये स्ट्रेट हो जाएगा। शिफ्ट का बटन प्रेस करके रोटेट करूंगा तो इसके अंदर वो चीज़ नहीं आएगी।
सही, ठीक हो गया।
ठीक है जी।
सही।
अच्छा जी, अ, एक मिनट। अम, एक स्टूडेंट को मैं इन कर रहा हूँ, वो काफ़ी देर से ट्राई कर रहे हैं, साकिब अली। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपको काफ़ी दफ़ा ज्वाइन कर चुका हूँ, एडमिट कर चुका हूँ, लेकिन I don't know आपका इंटरनेट का इशू लग रहा है। अच्छा जी, तो इसको डिज़ाइन करने के लिए, ख़ुद बनाने के लिए हम करेंगे क्या, थोड़ा सा मैं इसको पहले बड़ा करता हूँ यूँ, ठीक है। अब इसको क्लिक करके इसकी ओपेसिटी को हम कर देते हैं लो, कि मुझे ये नज़र आए, बस इतना कि लो कर दें कि नज़र आए। ये ऊपर ओपेसिटी आती है, ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करके ये ओपेसिटी, अब मैं इसको कर दूंगा लॉक, कंट्रोल टू के साथ लॉक कर दिया मैंने इसका। अच्छा, अब इसके जो ऑब्जेक्ट हैं उनको मैं जूम कर रहा हूँ और इनको एक एक करके मैंने बनाना है। जैसे ये है, क्लिक किया, दूसरा क्लिक, तीसरा, ये चौथा, पांचवा, छठा, ये जोड़ दिया इसके साथ। अब ये मैं इधर मूव कर सकता हूँ इसको। अच्छा, इसकी जो स्ट्रोक है ना वो काफ़ी ज़्यादा हुआ है, इसको वन पे रखता हूँ, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब मैं क्या करूँगा जी, pen tool दोबारा सेलेक्ट किया, यहाँ इसके अंदर से लेके, एक मिनट, ये चीज़, ये ब्रेक किया यहाँ से, और थोड़ा पीछे आके बनाता हूँ यूँ।
या इसको आसान जो तरीका है वो मैं आपको दिखाता हूँ। एलिप्स टूल यूज़ करेंगे यहाँ पे, ये लें जी, डेट्स इट। ये पकड़ा, थोड़ा सा इसको और आगे ले जाते हैं, इसी का डुप्लीकेट तैयार कर लेंगे हम। ये डुप्लीकेट तैयार कर लिया, फिर दोबारा से एलिप्स टूल हमने लिया और इसका आई बॉल बनाते हैं ये, और इधर से ये इसके ऊपर रख दिया, थोड़ा सा छोटा कर लेंगे हम यूं, ये हो गया। अब ये इसका नोज बनाएंगे, pen tool को पकड़ा, ये क्लिक किया, दूसरा यूं इसको क्लिक करके एक यहाँ पे क्लिक, सेकंड, ये हो गया। अच्छा जी, pen tool, ये, ये ब्रेक कर दिया, यहाँ से फिर हम यूं क्लिक करेंगे और अंदर की तरफ आ जाएंगे और इसको हम ज्वाइन कर देंगे। ये हो गया जी। अच्छा, अब ये नीचे वाला इसका पार्ट है, इसको बनाएंगे। pen tool, ये क्लिक किया और इधर आकर ये शेप यहाँ पे आगे थोड़ा बैक जाते हैं, ये चीज़, और इधर से यूं, ये ले जी, ये बन गया। ओके, ये इतनी स्केचिंग हमने कर ली। अब हम ये इसकी शेप बनाएंगे, बिल्कुल इजी है। One two three four five six seven eight. ये मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि जब भी आप pen tool यूज़ करेंगे तो आपने फिल कलर ऑफ रखना है, ठीक है। अच्छा, अभी हम क्या करेंगे जी, इसको मैं अनलॉक करता हूँ, अभी इतना करके आपको दिखाता हूँ। ये भी ऐसी ट्रेस करके होगा। कंट्रोल ऑल्ट और टू प्रेस करूँगा, ठीक है, और इसको मैं कर देता हूँ बिल्कुल साइड पे।
ये ले, साइड पे ले गया। ओपेसिटी इसकी मैंने हाई कर दी। अब इसकी कलरिंग वगैरह करूँगा आपके सामने। जैसे ये इसके आईब्रो क्लिक किया, यहाँ पर मेरे पास एक टूल है, आई ड्रॉपर टूल, ये देखें, इसको क्लिक करके ये ब्लैक कलर फिल कर दिया। काइंडली अपने माइक ऑफ कर रखें सारे। अच्छा जी, फिर उसके बाद हम ये वाले जो आई बॉल है इन दोनों को सिलेक्ट कर लेंगे। पहले एक को, दूसरे को करने के लिए शिफ्ट का बटन इसके साथ ही प्रेस कर लेंगे। दोनों सेलेक्ट हो गए। आई ड्रॉपर टूल, आई इसकी शॉर्ट की है, ये दोनों सेलेक्ट हो गए। फिर इसका जो नोज है इसको क्लिक करेंगे और आई ड्रॉपर टूल से हम ये वाला कलर इसमें कर देंगे और इसकी जो स्ट्रोक है ब्लैक इसको ऑन कर देंगे और थोड़ा सा स्ट्रोक हाई रखेंगे, यूं। ये हो गया। फिर हम ये वाली शेप इस पर क्लिक करेंगे, आई का बटन प्रेस करके इधर से कलर उठा लेंगे हम, ये लें, ये हो गया। अब हम ये वाला टूल सेलेक्ट करेंगे, आई का बटन प्रेस करेंगे और ये वाले कलर पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और अब इसको पीछे सेंड करना है हमने, क्लिक करके कंट्रोल और शिफ्ट का बटन प्रेस करना है। कीबोर्ड में पी का बटन है, पी के बटन के बिल्कुल साथ ब्रैकेट्स हैं, उनको हम प्रेस करेंगे। ये ये ब्रैकेट, अगर दूसरी ब्रैकेट करेंगे क्लोजिंग वाली तो ये ऊपर आ रहा है ऑब्जेक्ट, ये उसके पीछे चला जाए। ब्रिंग टू बैक और सेंड फॉरवर्ड, ये वो है। इस वाले को क्लिक करके आई का बटन प्रेस करेंगे और ये ब्लैक कलर दे देंगे। इसी तरह से जो इसके आई बॉल हैं ये वाले, ठीक है, इनको ये एक क्लिक, ये दूसरा क्लिक और इसका स्ट्रोक जो है वो इंक्रीज करेंगे ताकि ये वाला सेम हो जाए। थोड़ा सा साइड पे कर देंगे, ब्लैक के ऊपर ब्लैक आ जाएगा। ये लें। तो बाकी अब रही ये वाली शेप, इसको आप देखें एग्जैक्ट उसके ऊपर रख के बाकी भी हम इसी तरह से ट्रेस कर लेंगे। और ओपेसिटी लो, ये opacity low, control to lock किया। लॉक करने के बाद हम pen tool को पकड़ेंगे और इसकी ट्रेसिंग शुरू कर देंगे हम यूं। ये क्लिक, ये एक मिनट जी, ये हो गया। सेकंड क्लिक, इधर आ गए,